हेलो एवरीवन, आज के इस लेक्चर में हम स्टार्ट कर रहे हैं अपनी fourth unit that is redox titration. Start करने से पहले हम अपना एक बार सिलेबस देख लेते हैं। इसमें हमें concept of oxidation and reduction पढ़ना है पहले, उसके बाद हम टाइप्स ऑफ रेडॉक्स टाइट्रेशन पढ़ेंगे उनके प्रिंसिपल्स एंड एप्लीकेशंस के साथ, और जितने भी टाइप्स हैं इसके रेडॉक्स टाइट्रेशन के उनको एक एक कर कर हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। और पोटेशियम आयोडाइड के साथ में टाइट्रेशन करेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम अपना रेडॉक्स टाइट्रेशन। तो जैसा कि मैंने अभी बोला, सबसे पहले हमें क्या पढ़ना है, concept of redox titration. Okay, तो इन कंसेप्ट के अंदर हम सबसे पहले किस चीज़ की बात करेंगे, बेसिक्स क्या होते हैं रेडॉक्स टाइट्रेशन के, ठीक है, रेडॉक्स रिएक्शंस के बेसिक्स क्या होते हैं उसकी बात करेंगे, ठीक है। पहले तो हम बेसिक की बात कर लेंगे, उसके बाद हम बात कर लेंगे कैसे हम किसी रेडॉक्स रिएक्शन को बैलेंस करते हैं, तो बैलेंसिंग ऑफ रेडॉक्स रिएक्शन। फिर हम बात कर लेंगे सबसे इम्पॉर्टेंट जो टाइट्रेशन के लिए हमें करना होता है, क्योंकि हमें सोल्यूशन बनाने होते हैं <clears throat> तो नॉर्मल सोल्यूशन बनाने के लिए हमारा इम्पॉर्टेंट एक एस्पेक्ट होता है, हमें इक्विवेलेंट वेट निकालना होता है। तो इक्विवेलेंट वेट की कैलकुलेशंस कैसे करना है रेडॉक्स जहाँ पर रिएक्शंस हो रही हैं उस टाइट्रेशन के केस में हम कैसे इक्विवेलेंट वेट निकाल के नॉर्मल या इक्विवेलेंट सॉल्यूशंस को हम बनाएंगे। तो ये जो इम्पॉर्टेंट तीन चीज़ें हैं इनको हमें सबसे पहले डिस्कस करना है एक एक करके, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम सिंपली बात करें इस वर्ड की, that is redox titration, तो टाइट्रेशन तो हम पढ़ते चले आ रहे हैं कि क्या करते हैं हम लोग, एक अननोन कोई भी सैंपल है या फिर आपके पास कोई सोल्यूशन था जिसको हम वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस कर रहे थे, जिसका में हम क्वालिटी उसकी, मतलब कि अगर हम बात करें एसेज कर रहे थे, ठीक है, तो क्वांटिटेटिव एनालिसिस कर रहे हैं हम यहाँ पर, और क्या पता कर रहे थे हम, स्ट्रेंथ पता कर रहे थे, कंसंट्रेशन पता कर रहे थे किसी अननोन सैंपल का, ठीक है। ये किसकी हेल्प से, with the help of one known standard. तो टाइट्रेशन तो ठीक है, सिंपल चीज़ हो गई। यहाँ पर अब हम टाइप क्या कर रहे हैं, क्योंकि हम टाइट्रेशंस वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस हम डिफरेंट डिफरेंट मेथड से सीख रहे हैं सेमेस्टर में, तो यहाँ अब हमारा जो नेक्स्ट मेथड आया है that is redox titration. अब हमारे पास कोई ऐसा सैंपल है जिसको जो कि रिडॉक्स टाइप की रिएक्शन देता है, ठीक है, तो उसके लिए हमें कौन सा टाइट्रेशन करना पड़ेगा, उसकी एनालिसिस के लिए रिडॉक्स टाइट्रेशन करना पड़ेगा। अब रिडॉक्स रिएक्शंस होती क्या है, ऐसे वो सैंपल्स कौन होंगे और वो किस तरह की रिएक्शन दे रहे होंगे कि उनको हम रिडॉक्स टाइट्रेशन बोल रहे हैं।
ठीक है, तो सिंपली यहाँ से समझ में आ रहा है अगर हम देखें तो रिडक्शन एंड ऑक्सीडेशन, रिडॉक्स, तो इन दोनों को मिला के हमने कह दिया इसको रिडॉक्स। तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन की जो रिएक्शंस होती हैं, ऐसे सैंपल्स जो कि ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शंस देते हैं, उनका हम क्या करते हैं, रिडॉक्स टाइट्रेशन। ठीक है, तो बेसिक उसके पीछे यही है, एक ऐसा ऑक्सीडेशन रिडक्शन किसी भी स्पीशीज़ का किसी भी रिएक्शन में हो रहा होता है तो एक पूरी रिएक्शन बनती है जिसमें से जैसे मान लीजिए एक ए है और एक बी है। ठीक है, तो सपोज करिए जो ए है उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है। ठीक है, अभी मैं ये समझाऊंगी तब आपको समझ में आ जाएगा कि क्यों ये हमने प्लस चार्ज ऐसा करके लगाया। और मान लीजिए जो बी है उसका रिडक्शन हो रहा है। ठीक है, तो एक का रिडक्शन अगर हो रहा है तो दूसरे का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो आप ये देख रहे हो एक ही रिएक्शन में दोनों चीज़ें आपकी इंक्लूड हो रही हैं, ऑक्सीडेशन भी और रिडक्शन भी। तो हम ऐसी रिएक्शन को कौन सी रिएक्शन बोल देते हैं, रेडॉक्स रिएक्शन। अब हमने रेडॉक्स रिएक्शन की तो बात की, लेकिन अब हम बात करेंगे सबसे पहले कि ये ऑक्सीडेशन और रिडक्शन इन दोनों में डिफरेंस क्या है। ठीक है, तो क्या होता है ऑक्सीडेशन और क्या होता है रिडक्शन। अभी तक हम लोग पढ़ते चले आ रहे हैं बहुत टाइम से, शायद 9th class से हमने स्टार्ट कर दिया होगा ये कि क्या होता है ऑक्सीडेशन और रिडक्शन। तो किसी भी चीज़ में जो कॉन्सेप्ट था कि अगर ऑक्सीजन ऐड कर देंगे, ठीक है, किसी भी सब्सटेंस में अगर एडिशन ऑफ ऑक्सीजन होगा तो इसे ऑक्सीडेशन कहेंगे और एडिशन ऑफ हाइड्रोजन को हम रिडक्शन कहेंगे। तो ऐसा हम कंसेप्ट पढ़ते चले आ रहे हैं। तो एक एक करके हम पुराना कंसेप्ट नए कंसेप्ट दोनों को डिस्कस कर लेंगे और यहाँ पर एज अ डिफरेंस लिखते चले जाएंगे। ठीक है, तो पहला पॉइंट हो गया combination of substance with oxygen, कि जब ऑक्सीजन किसी चीज़ से जुड़ रहा है, कंबाइन हो रहा है, तो उस रिएक्शन को हम ऑक्सीडेशन कहते हैं, और जहाँ पर रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है तो उसे रिडक्शन कहते हैं। ऐसे ही नेक्स्ट अगर हम बात करें हाइड्रोजन की, तो अगर हाइड्रोजन का रिमूवल हो रहा है, लॉस हो रहा है, तो हम उसे ऑक्सीडेशन कहेंगे, और जहाँ पर गेन ऑफ हाइड्रोजन हमें दिखाई दे रहा है तो उसको हम रिडक्शन कहेंगे। अब बात करते हैं हम इलेक्ट्रॉन के कंटेस्ट में। ठीक है, तो अगर एक वर्ड हम अच्छे से याद कर लें कि ये LEO, लियो, ठीक है, लियो याद कर लेंगे तो लियो से क्या हो जाता है हमारा, loss of electron is called oxidation. ठीक है, तो इसको हम याद कर लेंगे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, तो loss of electron is oxidation is called LEO, is a short form. ठीक है, तो इसका अपोजिट क्या कर लेंगे हम, gain of electron is reduction. तो लियो और GER, ये दो वर्ड आप याद रखेंगे तो ये आपको इजीली रिमाइंड रहेगा हमेशा। तो यहाँ पर gain of electron is called reduction. ठीक है, तो ये डिफरेंस भी कह लीजिए या फिर आप कहिए कि अगर ऐसा ऐसा देखने को मिल रहा है कि कहीं पर ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, कहीं पर लॉस ऑफ हाइड्रोजन हो रहा है या फिर लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, तो उस केस में उसको हम क्या कहेंगे, ऑक्सीडेशन। और जहाँ पर हमें रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन दिखाई दे रहा है या फिर गेन ऑफ हाइड्रोजन दिखाई दे रहा है या फिर गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहा है, उस केस को हम कहेंगे, उस रिएक्शन को हम कहेंगे रिडक्शन। दूसरी एक चीज़ आती है ऑक्सीडेशन नंबर की। अगर हम बात करें तो जहाँ पर भी आपको ऑक्सीडेशन नंबर में कंपैरेटिव जैसे कहेंगे, ठीक है, comparative increase in oxidation state या फिर ऑक्सीडेशन नंबर, ठीक है, और यहाँ पर comparative decrease in oxidation number, तो जहाँ पर इंक्रीज इन ऑक्सीडेशन नंबर हो रहा है वहाँ पर ऑक्सीडेशन होता है, और जहाँ पर डिक्रीज इन ऑक्सीडेशन नंबर हो रहा है वहाँ पर रिडक्शन होता है। ठीक है, इसको हम एक सिंपल एग्जांपल से समझेंगे। तो अगर हम इस सिंपल से रिएक्शन को देखते हैं, जहाँ पर हम देखेंगे कि अगर हम बात करें सबसे पहले इस फेरस आयन की, ठीक है, तो ये फेरस आयन जो कन्वर्ट हो रहा है, किस में कन्वर्ट दिख रहा है आपको, फेरिक में। तो फेरस से क्या बन रहा है ये, फेरिक। यहाँ पर आप देख रहे हो +2 चार्ज है, ठीक है, और यहाँ देख रहे हो +3 चार्ज है। तो आपको क्या दिखाई दे रहा है, जब कोई भी एटम, कोई जैसे ये एटम है आपके पास, इसने क्या करा, एक इलेक्ट्रॉन दे दिया तो पॉजिटिव चार्ज इंक्रीज होगा ना। तो जब इलेक्ट्रॉन दे रहा है तब पॉजिटिव चार्ज इंक्रीज हो रहा है, यानी लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है यहाँ पर, तो पॉजिटिव चार्ज क्या हो रहा है आपका, इंक्रीज हो रहा है, यानी कि एक और देने पर ये +2 से +3 हो गया, तो यहाँ पर लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, that is यहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा है। ठीक है, ऐसे ही अगर हम सीरिक की बात करें, यहाँ पर क्या हो रहा है, सीरिक से क्या बन रहा है, सीरस बन रहा है, यानी कि +4 से +3, यानी पॉजिटिव चार्ज क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, है ना। यानी कि उसने क्या कर लिया है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ है यहाँ पर, इसको एक इलेक्ट्रॉन मिला तब ये +3 हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन है और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होता है, रिडक्शन। तो इस तरह से आप देखोगे किसी रिएक्शन में तो एक का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, और दूसरे का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। जिसका ऑक्सीडेशन हो रहा है वो क्या करवा रहा है, दूसरे का रिडक्शन करा रहा है। तो जिसका खुद ऑक्सीडेशन हो रहा है और वो दूसरे को रिड्यूस करवा रहा है, ऐसे एजेंट्स को कहते हैं रिड्यूसिंग एजेंट। तो रिड्यूसिंग एजेंट्स का खुद ऑक्सीडेशन होता है और वो दूसरे को रिड्यूस कराते हैं। ठीक है, अगर हम बात करें यहाँ पर सीरिक की, तो सीरिक क्या है, खुद क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है और Fe को क्या करा रहा है, ऑक्सीडाइज करा रहा है, क्योंकि इसमें जो इलेक्ट्रॉन इसने गेन किया है वो किससे आया, आयरन की वजह से आया। ठीक है, इसने लूज किया, इसने गेन करा, तो एक ने लूज किया है, एक ने गेन किया है, तो एक की वजह से ऑक्सीडेशन हो रहा है, दूसरे की वजह से रिडक्शन हो रहा है। ठीक है, तो सीरिक यहाँ पर जो होगा वो क्या होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, जिसका खुद तो रिडक्शन होता है और वो दूसरे का क्या करवाता है, खुद रिड्यूस होके दूसरे को क्या कराता है, ऑक्सीडाइज करता है, तो इसीलिए वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की कैटेगरी में आता है। करेक्ट। अगला कंसेप्ट हमें क्या समझना है कि ऑक्सीडेशन स्टेट जो हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर ऑक्सीडेशन नंबर है, ये ऑक्सीडेशन स्टेट हम कैसे असाइन कर रहे हैं। ठीक है, किसी भी सब्सटेंस की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी, तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि ऑक्सीडेशन नंबर होता क्या है। ऑक्सीडेशन नंबर एक इंटीजर है जो कि पॉजिटिव भी हो सकता है, ज़ीरो भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। ठीक है, तो अगर हम बात करें, जैसा कि हमने बोला कंपैरेटिव पॉजिटिव, कंपैरेटिव जो प्लस प्लस पॉजिटिव इफेक्ट ज़्यादा बढ़ रहा है जहाँ पर भी, उसको हम क्या कहेंगे, क्या रिफ्लेक्ट करेगा वो, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन रिफ्लेक्ट कहेगा उसे। और जहाँ पर नेगेटिव चार्ज कंपैरेटिवली इंक्रीज हो रहा है उसे हम कहेंगे गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, क्योंकि हमें पता है जो देता है वो मोर पॉजिटिव हो जाता है, है ना, और जो इलेक्ट्रॉन्स को लेता है वो नेगेटिव हो जाता है। जैसे कि अगर हम क्लोरीन की बात करें सिंपली, तो क्लोरीन क्या है, जब एक इस पे जब दिख रहा है आपको चार्ज आ गया, इलेक्ट्रॉन गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ, तो यहाँ पर नेगेटिव चार्ज डेवलप हुआ, ठीक है। तो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। मोर पॉजिटिव अगर होगा, ज़्यादा पॉजिटिव की तरफ होगा, यानी कि वहाँ पर लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ है और वहाँ ऑक्सीडेशन हुआ, ठीक है। अगर आपको दिख रहा है, मान लीजिए कि ज़्यादा पॉजिटिव से कम पॉजिटिव हो गया, जैसे कि यहाँ पर हमने देखा, इसे ही देख लीजिए, यहाँ पर हमने देखा ज़्यादा पॉजिटिव से कम पॉजिटिव हुआ, यानी कि गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ पर हमें दिखाई दिया, तो इसको हमने कह दिया कि ये क्या है, रिडक्शन है, ठीक है। तो इस तरह से हम ये देखेंगे कि अब हमें रूल्स हम कुछ होते हैं इसके लिए कि हम कैसे ऑक्सीडेशन स्टेट या ऑक्सीडेशन नंबर असाइन करते हैं। तो पहला रूल तो ये है कि कोई भी रिएक्शन अगर लिखी हुई है तो आप देखोगे इसका जो लेफ्ट साइड है और जो राइट साइड है, इन दोनों का जो टोटल चार्ज का जो सम होगा वो इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो sum of all of the electron in the molecular ion must be equal in sign and value to the charge on that molecular ion, ठीक है। तो आप यहाँ देख रहे हो कितना है 4, ये 6, और यहाँ पर भी कितना है 6, तो राइट एंड लेफ्ट दोनों क्या है यहाँ पर इस केस में बराबर है। एक हम सिंपल अगर एग्जांपल ये वाला देखें कि H2SO4 break हो रहा है किसमें, 2H ion plus SO4 negative, ठीक है, -2। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो इसमें 0 चार्ज है, यहाँ क्या है 2 into +1, हाइड्रोजन के ऊपर +1 है, यहाँ क्या है हमारा -2, तो ये क्या है +2 हो गया और ये हो गया -2, तो बराबर कितना हो गया यहाँ पर भी 0 हो गया। तो कुल मिलाकर हमारा लेफ्ट हैंड और राइट हैंड पे दोनों पे जो चार्ज है वो इक्वल आया 0 और 0, ठीक है, अगर टोटल चार्ज देखेंगे तो। ओके, तो इंडिविजुअल भी देख लेते हैं। अगर हम SO4 की बात करते हैं तो SO4 के अंदर ऑक्सीजन कितने हैं, 4 तो ऑक्सीजन है। तो ऑक्सीजन का अगर हम ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करें तो ये आ रही है 4 into -2, oxygen का -2 हो जाता है तो कितना हो गया ये -6। तो अगर हम यहाँ की बात करें, यहाँ -2 हमें ऑलरेडी दिख रहा है, तो अल्टीमेट चार्ज, सॉरी -6 बोल रही हूँ मैं इसको, -8, और यहाँ हम बात करें सल्फर की, क्योंकि -2 ऑलरेडी है तो -8, और तो यहाँ पर सल्फर का हो जाएगा +6, तो -8 + 6 इज -2। तो अल्टीमेटली लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड अगर हम इसे ब्रेक करें तो इक्वल चार्ज आ रहा है -2 और -2। ठीक है, तो इस तरह से हम यहाँ पर असाइन करते हैं इसको चार्ज। उसके बाद अगर हम बात करें कि कुछ एटम्स जो हैं उनका जो ऑक्सीडेशन स्टेट है किसी भी रिएक्शन में सेम रहता है। जैसे कि अगर हम ऑक्सीजन की बात करें, ठीक है, तो ऑक्सीजन का जो ऑक्सीडेशन नंबर है वो हमेशा आपको -2 मिलेगा। बस पर ऑक्साइड के केस में, परऑक्साइड्स के केस में ये क्या मिलता है, -1 मिलता है। ठीक है, ऐसे ही हम हेलोजन की बात करें, हेलोजन्स जितने भी हैं उनका -1 होता है। एल्कली मेटल्स की बात करें तो एल्कली मेटल्स का हमारा लिथियम, सोडियम, पोटेशियम जो होता है वो +1 होता है, एल्कली मेटल्स का +1 हो जाता है। एल्कली अर्थ मेटल्स का हमारा +2 हो जाता है। और अगर हम हाइड्रोजन की बात करें, क्योंकि हाइड्रोजन क्या है, दोनों ही ऑक्सीडेशन स्टेट दे सकता है, +1 और -1। अगर हम नॉन मेटल्स के साथ बात करें इसकी, नॉन मेटल्स के साथ ये हमेशा हमें +1 ऑक्सीडेशन स्टेट देगा और मेटल्स के साथ ये हमेशा हमें -1 ऑक्सीडेशन स्टेट देगा। ठीक है, तो ये कुछ एलिमेंट्स होते हैं जिनका ऑक्सीडेशन स्टेट जो रहती है वो सेम रहती है अलग अलग कंपाउंड्स में भी। ओके, कुछ बहुत सारे ऐसे एटम्स हैं जिनका ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होता है, अलग अलग चीज़ों में, अलग अलग कंपाउंड्स में चेंज हो जाता है। तो जनरली ऐसे जो एलिमेंट्स हैं, स्पेशली नॉन मेटल्स जो होते हैं या ट्रांजिशन एलिमेंट्स जो होते हैं, आप देखोगे जैसे हमने अभी आयरन देखा तो आयरन का अलग अलग कंपाउंड्स में अलग अलग आपको ऑक्सीडेशन स्टेट मिलेगा। ऐसे ही अगर हम किसी और नॉन मेटल की बात करें तो अलग अलग कंपाउंड में अलग अलग वैरायटी ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट देखने को मिलता है। जैसे कि हम NH3 की बात करते हैं अगर, तो अगर आप इसमें कैलकुलेट करो तो हाइड्रोजन का +1 इंटू 3 कर लेंगे। ठीक है, अल्टीमेटली हमें क्या करना है, 0 करना है, याद रखिए। ठीक है, तो इसका मतलब यहाँ नाइट्रोजन का कितना हो जाएगा, -3।
ठीक है, तो यहाँ -3 आ गया नाइट्रोजन का। अगर हम बात करें HNO3 की, तो +1 तो ये आ गया और 3 इंटू -2 तो ये आ जाता है हमारा -6 और ये आ गया +1, +1 और -6, यानी कि अल्टीमेटली हमारा जो नाइट्रोजन है जो क्या बचा वो +5 आना चाहिए। तो इस केस में नाइट्रोजन का +5 आ रहा है और इस केस में नाइट्रोजन का -3 आ रहा है। ठीक है, तो आपने देखा कि कैसे अलग अलग कंपाउंड में अलग अलग है। तो ये कुछ आपको दिखाई दिए थे जो कि सेम रहता है जिनका ऑक्सीडेशन स्टेट, और ये एक ऐसा एग्जाम्पल है जिसमें आप देख रहे हो जितने भी नॉन मेटल्स हैं और हमारे ट्रांजिशन मेटल कंपाउंड्स हैं उनमें हमें देखने को मिलते हैं वैरायटी ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट। ठीक है, अब अगर आपके पास कोई भी ऐसा कंपाउंड है, बाइनरी एलिमेंट है जिसमें, तो हम ऐसे कंपाउंड्स में जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है, ठीक है, उसको हम नेगेटिव ऑक्सीडेशन स्टेट दे देते हैं। जहाँ पर जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा दिखेगी, जैसे हमें यहाँ ज़्यादा दिखी मान लीजिए, तो हमने यहाँ पर ऑक्सीजन को इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा दी तो ऑक्सीजन को माइनस असाइन कर दिया। ये तो एग्जाम्पल आप वैसे भी हमारा ऑक्सीजन को हम माइनस देते हैं, लेकिन आप अगर इसमें देखोगे तो जहाँ आपको ग्रेटर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी दिखेगी वहाँ पर आप उसको नेगेटिव असाइन कर दोगे ऑक्सीडेशन स्टेट। ठीक है, अब अगर हम बात करें ऐसे कंपाउंड्स की, O2, ठीक है, SA, जिसका ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो रहा है, सेटिस्फाई हो रहा है, ऐसे कंपाउंड्स को, ऐसे एलिमेंट्स को सॉरी, हम क्या कंसीडर करते हैं न्यूट्रल, यानी कि जीरो चार्ज, इन पे कोई भी ऑक्सीडेशन स्टेट इनका जीरो है। ठीक है, तो अब आपके पास एक प्रॉब्लम है जिसमें आपको ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना है क्रोमियम की इस K2Cr2O7 में। ठीक है, तो क्या करना है हमें, हमें पता है कि पूरे कंपाउंड की जो हमारी ऑक्सीडेशन स्टेट आनी चाहिए वो क्या आनी चाहिए, ज़ीरो, ऐसे कंपाउंड के केस में। अब हमें इसमें दो ऐसी चीज़ें दिख रही हैं, K और O, ठीक है, पोटेशियम एंड ऑक्सीजन, जिसका हमें पता है कि पर्टिकुलर ऑक्सीडेशन स्टेट रहती है। तो पोटेशियम की ऑक्सीडेशन स्टेट, एक काम करते हैं, इसे इक्वेशन के फॉर्म में लिख लेते हैं। सबसे पहले हमें क्या चाहिए है कितने हैं पोटेशियम, दो पोटेशियम है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ पोटेशियम यहाँ रखनी होगी हमें, प्लस कितने क्रोमियम है, 2 क्रोमियम है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ क्रोमियम हमें पता करनी होगी, प्लस 7 हमारे ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ ऑक्सीजन हम यहाँ रख देंगे, इक्वल्स टू हमारा हो जाएगा 0। अब यहाँ पुट कर देते हैं सिंपली, 2 इंटू +1 होगी इसकी, प्लस 2 इंटू यहाँ पर हम x मान लेते हैं, प्लस 7 इंटू -2 इक्वल्स टू 0। तो ये हो जाता है हमारा 2 प्लस 2x। अब यहाँ पर हमारा प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, -14। सिंपली इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो हम देखेंगे कि हमारा जो x आया है इस केस में वो आया है +6, यानी कि oxidation state of chromium in this compound only. ठीक है, अगर हम सिर्फ इस कंपाउंड की बात करें तो ऑक्सीडेशन स्टेट क्रोमियम का हमारा कितना आया है, +6। ठीक है, तो इस तरह से हम ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, ऑक्सीडेशन नंबर हम निकालते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्पेशली अपने टाइट्रेशन की तरफ बढ़ेंगे, जिसमें हमें अभी ये भी देखना है कि हम कैसे अपना नॉर्मेलिटी कैलकुलेट करने के लिए ग्राम इक्विवेलेंट कैलकुलेट करते हैं ऐसे सब्सटेंसेस का जहाँ पर ऑक्सीडेशन और रिडक्शन इन्वॉल्व होता है। तो तब तक के लिए इसको अच्छे से पढ़िए बेसिक कॉन्सेप्ट्स के को। All the best, bye.